क्या qatar में 8 हिंदुस्तानियों को मिली मौत की सजा के पीछे पाकिस्तान का हाथ है? क्या पाकिस्तान की आर्मी के इशारे पर ही qatar में हिंदुस्तानियों को मौत की सजा मिली है? ये सवाल यूं ही नहीं उठ रहे, इसके पीछे दो बड़ी वजह है और ये वजह है दो तस्वीरें। तस्वीर नंबर 1, ये तस्वीर इसी साल मार्च के महीने की है जब पाकिस्तान और qatar के आर्मी अफसरों की मुलाकात हुई। शक है कि यहाँ उन 8 हिंदुस्तानियों को सजा देने पर चर्चा हुई होगी। अब इस शक को और मजबूत करती हुई दूसरी तस्वीर देखिए। ये तस्वीर नंबर 2 है। तस्वीर जून 2022 की है, जिसमें qatar air force के commander major general Jasim Mohammed और पाकिस्तान के उस वक्त के navy chief admiral Mohammad Ahmad Niazi के बीच मीटिंग हुई। यहाँ चौंकाने वाली बात यह है कि इस मीटिंग के ठीक कुछ दिनों के बाद अगस्त 2022 से ही उन 8 हिंदुस्तानियों को qatar की जेल में डाल दिया गया था। मगर qatar के इस फैसले के पीछे साजिश की बू क्यों आ रही है? इसके पीछे दो बड़ी वजह हैं। पहली वजह, qatar की अदालत ने मौत की सजा तो दे दी, लेकिन सरकार ने अब तक उन हिंदुस्तानियों पर लगाए गए इल्जामात को मंजर-ए-आम पर नहीं रखा है। जानकारी के नाम पर बस qatar की मीडिया रिपोर्ट्स हैं, जिसमें कहा गया है कि उन हिंदुस्तानियों पर जासूसी के इल्जाम है। इल्जाम है कि आठों शहरी इजराइल के लिए जासूसी कर रहे थे, लेकिन qatar सरकार ने ऐसे किसी भी इल्जाम पर बयान नहीं दिया और न ही हिंदुस्तान को इन इल्जाम पर कोई जानकारी दी गई। ये सभी हिंदुस्तानी qatar की अल ज़हरा कंपनी में काम करते थे। अब यहाँ आती है शक की दूसरी वजह। qatar ने अल ज़हरा कंपनी के मालिक ओमानी शहरी को छोड़ दिया, जबकि 8 हिंदुस्तानियों को पकड़कर फांसी की सजा दे दी। qatar के इस रवैये और पाकिस्तानी अफसरों की मुलाकात के बीच इस मामले में पाकिस्तान का हाथ होने का शक पैदा करता है। इधर qatar के 8 हिंदुस्तानियों को मौत की सजा सुनाने के बाद हिंदुस्तानी हुकूमत की तरफ से कहा गया है कि वो सभी हिंदुस्तानियों को कानूनी मदद देना जारी रखेगी। हिंदुस्तानी वजारत खारजा के अफसरान इस मामले को qatar के अफसरान के सामने उठाएंगे। भारतीयों को सजा की खबर सुनने के बाद सरकारी महकमों से लेकर सियासी गलियारों तक हड़कंप मचा है। कांग्रेस लगातार इस मुद्दे पर बीजेपी सरकार पर हावी है।
We cannot accept that Indian citizens can be sentenced to death. For what? We don't even know the public. The trial was behind closed doors. The sentencing, no one knows the reasons, anything like this. It's terribly shocking and I must say unacceptable. I hope that the Indian government will take it up very strongly with the highest level of authorities in Qatar, and that as a result we will have some satisfactory outcome.
हिंदुस्तानी शहरियों को बचाने के लिए सरकार के पास अभी भी कई ऑप्शंस हैं। सरकार चाहे तो इंटरनेशनल कोर्ट की मदद ले सकती है। यूएन के जरिए भी रहम की अपील मुमकिन है। डिप्लोमेटिक तरीके से भी केस सुलझ सकता है। qatar के साथ कानूनी समझौता हुआ तो भी बचाव मुमकिन है।
दोस्त ममालिक की मदद से भी qatar पर दबाव बनाया जा सकता है। qatar सरकार से रहम की अपील भी की जा सकती है।
हम इनको वापस लेके आएंगे सर, ये भारत की ताकत है। और qatar भी ये जानता है कि अब भारत के साथ वो भारत नहीं है पुराना जो चुपचाप से कहता था अच्छा मेरे बाएं गाल पे थप्पड़ मारा तो आप दाहिने पे मार दो, ये भारत नहीं है। और अगर हम चाहें, मैं बड़े ध्यान से ये बात कह रहा हूं, if we want to hurt Qatar sir, हम काफी उसका नुकसान कर सकते हैं अगर हम चाहें। 7 लाख के लगभग हम भारतवासी वहां काम करते हैं, हम नहीं चाहते कि हमारे संबंध बिगड़े उनके साथ, लेकिन इसको मेगाफोन डिप्लोमेसी के बजाय हम लोग क्वाइटली इस मामले को रिजॉल्व करेंगे और ये जो हमारे बंदी वहां पर हैं ये वापस आएंगे।
इन हिंदुस्तानियों को वापस लाने के लिए हिंदुस्तान की तरफ से कैसे कदम उठाए जाते हैं, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन अगर इस मामले में कहीं भी पाकिस्तान का हाथ हुआ तो हर हाल में उसे इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। Bureau report, Zee Media.